नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel BRgyansagar में। दोस्तों, क्या आपका मन भी आपके कंट्रोल में नहीं है और इधर उधर भागता रहता है? कभी आपका मन करता है कि खूब खट्टा खा लूं, कभी आपका मन करता है कि खूब मीठा खा लूं, कभी आपका मन काम वासनाओं के चक्कर में ऐसा फंसता है कि वो फिर कभी निकल नहीं पाता। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आप अपने मन को कैसे अपने वश में कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको समय पर मिलती रहे। दोस्तों, आपका मन आपके वश में होना चाहिए क्योंकि उसी से आपका जीवन जो है आपके अकॉर्डिंग चलेगा। लेकिन दोस्तों, आपको अपने मन को वश में करना है ताकि आपका लाइफ का कंट्रोल जो है सिर्फ और सिर्फ आपके हाथ में हो, ना कि आपके मन के या किसी और व्यक्ति के हाथ में। तो सबसे पहले आपको अपने मन को कंट्रोल में करने के लिए क्या ध्यान रखना चाहिए? दो चीज़ें ऐसी होती है जो आप कितनी बार भी कर ले, लेकिन उन्हें करने के लिए बार बार आपका मन होगा कि आप फिर से उन्हें एक बार कर लें। अच्छा, जब करने बैठते हैं तो क्या होता है, आपका मन भर जाता है, लेकिन थोड़े समय के लिए जैसे ही दो तीन घंटे बीतते हैं वापस से आपका मन करने लगता है उन चीज़ों का। दोस्तों, कौन सी होती है दो चीज़ें, पहले तो ये समझ लेते हैं, क्योंकि उस पर कंट्रोल करने से आपके लाइफ पर आपका बहुत बड़ा कंट्रोल हो जाएगा। देखिए, सबसे पहले खाने के मन पर काबू करना है। जो हम खाते हैं तो क्या खाते हैं आपको सबसे अच्छा लगता है। जब भूख लगती है तो क्या होता है, अच्छा लगता है और हम बहुत ज़्यादा खा लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, आपका मन भर जाता है। सुबह खाया और जैसे ही शाम होती है फिर से आपको कह दिया जाए खा लीजिए, आप कहेंगे हाँ आने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये एक ऐसी खाने की चीज़ है जिस पर आपको कंट्रोल करना है, काबू करना है कि आपको कितना भी खिला दिया जाए, लेकिन जैसे ही समय बीतता है आपको फिर से उस चीज़ को करने के लिए मन करने लगता है। एक और ऐसी चीज़ है जो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, वो है काम वासना। ये ऐसी चीज़ है जो व्यक्ति एक बार कर लेगा उस समय सर्टिफाइड हो जाएगा, लेकिन जैसे थोड़ा समय बीतता है उसके बाद उस चीज़ को करने के लिए मन करेगा। और बहुत सारे युवा जो है इन्हीं दो चीज़ों पर, पहला है खाने को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे और दूसरा काम वासना को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, जिस कारण उनके जीवन में बहुत सारी परेशानियां हैं। क्योंकि क्या होता है ना, जब इन दो चीज़ों पर व्यक्तियों का कंट्रोल नहीं होता है तो उस व्यक्ति को अपना भविष्य दिखाई नहीं देता है। ये अपने टारगेट पर फोकस नहीं कर पाते और पूरे समय बस इन्हीं चक्करों में लगा रहता है। इसी कारण अपने भविष्य की ओर नहीं देख पाते और अपना भविष्य खराब कर लेते। एक ही सवाल है, कैसे कंट्रोल किया जाए। आपको जिस चीज़ को करने का मन बार बार करता हो, क्योंकि शुरू में क्या होता है, आप एकदम से उस चीज़ से दूर हो जाओगे तो आपको तकलीफ होने लगेगी। आप अपने आप से प्रश्न पूछने लगोगे कि यार मैं कमा किस लिए रहा हूँ, मुझे ये चीज़ तो करनी है, इसीलिए तो कमा रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, धीरे धीरे अपने मन पर जो है काबू करना है, उसको वश में करना है। जिस चीज़ को करने का मन आपको बार बार करता हो, जिस चीज़ को आपको करने का मन चार बार करता है तो उसे बस दो बार कीजिए। धीरे धीरे प्रोसेस में लाए। अभी क्या होता है, दो बार करने का तो क्या कीजिए, सिर्फ एक बार कीजिए। आपका मन कह रहा है एक बार करने का, तो क्या कीजिए, उसे टाल दीजिए, बाहर से हटा दीजिए या फिर मत कीजिए। और ऐसे करके धीरे धीरे जो है आप अपने मन को काबू में कर सकते हैं या फिर कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको समय पर मिलती रहे।